नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है मेरे चैनल om alok पर। मित्रों, मैं आपको यंत्रों के बारे में बता रहा हूं और बहुत विस्तार से बता रहा हूं। यंत्रों के बारे में तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, मगर अब मैं हर यंत्र के बारे में, उसके प्रभाव के बारे में बिल्कुल कोशिश कर रहा हूं, सटीक से सटीक प्रभाव और उसको तरीका पहले बताया, बड़ा शॉर्ट में, संक्षिप्त में बताया है, तो शायद आप लोग कोई प्रश्न रह जाते हैं, प्रश्नों का आपके स्वागत है। मगर यहाँ पे है कि आपके प्रश्न, अधिकतर प्रश्नों का उत्तर आपको मेरे वीडियो से ही मिल जाए, ताकि आपको मुझसे प्रश्न पूछने के स्थान पे वो साधना, वो क्रिया करने में आपका समय जाए। प्रश्न पूछिए, मगर अगर मेरे बात जो बताई गई उससे संबंधित प्रश्न पूछ रहे हैं, इसका मतलब मैं बताने में कहीं हमने कमी कर दी। इस कमी को हम स्वीकार करते हैं। आपको हम आज बताने जा रहे हैं shatru maaran yantra. shatru maaran मतलब दुश्मन को मार देने का यंत्र। ध्यान रखिए, ऐसे यंत्र या ऐसी विधियां यूं ही नहीं इस्तेमाल करी जाती। आपको अगर बहुत ज्यादा कष्ट है, बहुत ज्यादा परेशानी है शत्रु से, आप उसका कुछ बिगाड़ नहीं रहे हैं या कुछ कर पा नहीं रहे हैं या कुछ कर नहीं रहे हैं जानबूझ, मगर वो आपको परेशान किया और इतना परेशान किए हुए कि आपके ही जीवन पे संकट आ गया है, आपका जीवन का स्तर ही खत्म हो गया है, आपका जीना ही मुश्किल हो गया है, तब ये shatru maaran yantra इस्तेमाल करिएगा। इसको इस्तेमाल करने से एक महीने पहले और एक महीने बाद, ध्यान रखिए, मृत्यु आसान नहीं होती। किसी को भी आप मार देंगे ऐसे ही, ये ठीक बात नहीं है। बहुत असाधारण परिस्थिति में इसका इस्तेमाल करें, ये मैं पहले ही कह रहा हूं। एक महीने पहले तक, इसको इस्तेमाल करने के एक महीने पहले और एक महीने बाद तक आपको किसी भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करना है। मन में बुरे विचार नहीं लाने। आप कहेंगे shatru maaran करने जा रहे हैं तो वो तो बुरा ही विचार हुआ। आप उस शत्रु के बारे में ही सोचें जितना सोचें, लेकिन और किसी बारे में और कुछ उल्टे सीधे विचार, ज्यादा क्रोध नहीं करना है। सात्विक रहें, जहां तक हो शारीरिक संबंधों से भी दूर रहें और इस तरीके से इस यंत्र को अपनाएं। जैसे मैं बता रहा हूं वैसे करिएगा, आपको इसका फल मिलेगा। शत्रु, आप इधर shatru maaran yantra बनाएंगे, शत्रु मर जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आपको दिखने लगेगा कि शत्रु मृत्यु की ओर जा रहा है। बेवजह बीमार पड़ना है या उसका कोई एक्सीडेंट होना है या ऐसा कुछ होना शुरू हो जाएगा जो उसे मौत के रास्ते पे ले जाएगा। तो एक बात ध्यान रखिएगा, कि इसका प्रयोग करने से पहले 100 बार सोच लीजिएगा। अगर किसी के जीवन पे संकट आता है और आपने बेवजह ये करा तो ये आपको नुकसान भी दे सकता है। अगर आपके पास ठोस वजह नहीं है तो आपको नुकसान होगा, अगर बिल्कुल ठोस वजह है तो कुछ नहीं होगा, तो उसी का नुकसान होगा। अगर उसके साथ ऐसा है पर आप कुछ नहीं कर रहे हैं और ऐसा है तब तो उसे नुकसान होगा, मगर आप बराबर से दुश्मनी निभाए हुए हैं, आप भी उसे कष्ट दे रहे हैं, तो भूल जाइए कि कोई फायदा होगा। ठीक है, तो देखिए मैं आप बता रहा हूं शत्रु मारण यंत्र। पहले यंत्र बना के दिखाता हूं, फिर आप देखिए। 16 खाने का यंत्र है, ध्यान से इसके अंकों को देखिए और उसके बाद इसकी विधि भी बताऊंगा कैसे लिखना है, क्या करना है। 42 49 2 7, ये पहली लाइन है। 6 3 46 45, ये दूसरी लाइन है। 48 43 8 1, ये तीसरी लाइन है और अंतिम लाइन है 4 5 44 47। फिर से समझिए, अंकों को किसी भी क्रम में लिख सकते हैं। क्रम में का मतलब है ये सारे नंबर पहले 42 लिख सकते हैं, फिर 3 लिख सकते हैं, फिर 43, वो आपकी इच्छा है। लेकिन जिस खाने में वो आने हैं उस खाने में आए। कोई भी अंक आपका खाने की इस लाइन से ना छुए और सब एक साथ सा लगे, वो ठीक रहता है। अब इस यंत्र को इस्तेमाल कैसे करना है ध्यान से देखिएगा। जो मैंने शर्तें थी पहले बता दी, बहुत ध्यान रखिएगा, बहुत बहुत ध्यान रखिएगा कृपया, आपके जीवन का भी सवाल है। ये यंत्र लिखा जाएगा हाथी के नाखून से, हाथी के नाखून से। देखिए तांत्रिक विधियां जैसे कही गई हैं वैसे इस्तेमाल करनी पड़ेगी और जैसे लिखी गई हैं वैसे ही प्रयोग करनी पड़ेगी। आपको हाथी का नाखून कहां से मिलेगा, उसके लिए आप आसपास कोई आपके वन क्षेत्र है तो वहां आप जा सकते हैं। वहां के वन क्षेत्र में वहां पे कई सारे वन अधिकारी होते हैं, उनसे आप कह सकते हैं किसी मरे हाथी का नाखून मांग सकते हैं उनसे कि हाँ नाखून का छोटा सा टुकड़ा भी चलेगा, तो उनसे आप मांग के खरीद के ला सकते हैं।
उस हाथी के नाखून से लिखना, हाथी के नाखून से हाथी का नाखून प्राप्त करना, ये जरूर आपके लिए एक विषय है और इस पे आपको काम करना होगा कि बहुत सारी तंत्र विधियां ऐसी हैं जो बहुत सारी ऐसी चीजों से लिखी जाती हैं, बहुत सारी ऐसी चीजों से करी जाती हैं जिनको प्राप्त करना आसान नहीं होता। पर अगर आपको हाथी का नाखून मिलता है, स्याही की कोई शर्त नहीं है, स्याही आप कोई सी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई आप स्याही ले लें, हाथी का नाखून उसमें डुबो डुबो के कागज पे बना दें। हाथी का नाखून किसी स्याही में डुबो कर, स्याही आप कोई सी भी ले सकते हैं, पेन की स्याही ले लें, मार्कर की स्याही ले लें, स्याही जो थोड़ी पक्की हो उसमें डुबोकर ये यंत्र बना लें। ये यंत्र बना के आपको क्या करना है, इस यंत्र को बना के कागज पे बना लें, थोड़े पक्के से, थोड़े ठीक से कागज पे बना लें और इसको फिर पलट के जिस कागज पे बनाया है उसको पलट के पीछे शत्रु का नाम लिख दें, पूरा नाम लिखें। जैसे शरद चंद्र बनर्जी मान लीजिए उसका नाम है, मैंने यूं ही एक नाम चुना है, कमल कुमार बंसल, कोई भी नाम हो, वो पूरा नाम जो उसके डॉक्यूमेंट्स में दर्ज है वो नाम आपको पूरा लिख के पीछे उसी हाथी के नाखून से और उसी स्याही से जिससे आपने आगे ये यंत्र बनाया है, फिर इस कागज को ले जाकर अपने घर के आसपास किसी शमशान घाट पे जाएं, वहां पे जो जमीन है, शमशान घाट के अंतर्गत जितनी भी जमीन आती है उसमें कहीं भी गड्ढा खोदें और इस यंत्र को दबाएं और चले आएं। आपके शत्रु की, जैसा कि मैंने कहा, अगर आप ये सारी शर्तें जो मैंने पहले शुरू के वीडियो में कही हैं, अगर आपने नहीं देखी तो पीछे करके देखिए, शत्रु का नाश हो जाएगा, शत्रु की मृत्यु हो जाएगी। और मृत्यु कई कारणों से हो सकती है, वो सीधे सीधे, मैंने कहा सीधे सीधे ऐसे नहीं मर जाएगा, उसके और भी रूप देखने को मिलेंगे, हत्या, एक्सीडेंट, बीमारी, किसी भी वजह से आपका शत्रु मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा और इसका महीने भर में आपको रिजल्ट भी दिखेगा। लेकिन ध्यान रखिए, इसका कोई काट नहीं, इसको पीछे नहीं कर सकते। और अगर गलत भावना से किया है आपने, आप उस शत्रु को इतना परेशान नहीं कर रहे हैं तब तो काम करेगा। शत्रु को आप भी बराबर से परेशान कर रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, आप भी शत्रुता वैसे ही निभाए हुए हैं, तो कुछ नहीं होगा, आपको नुकसान हो सकता है। इसलिए सोच समझ के करिए। बताया प्रभाव प्रभावी है, आपको ये शिकायतें रहती हैं तो काम नहीं करता, काम करता है मगर उन विशेष परिस्थितियों में काम करता है। खैर, उम्मीद ना हो, हमें ऐसी उम्मीद नहीं है कि आपको किसी के साथ ऐसी शत्रुता करनी पड़ेगी, उसकी जान ही लेनी पड़ जाए, मगर अगर कोई इतना अधम हो गया है तो आपको फिर ये करना पड़ सकता है। देखते रहिए मेरा चैनल om alok। नमस्कार।